Hello friends and once again welcome back to our YouTube channel Finstock Investment. अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए। इस चैनल पे आपको investment और stock market से रिलेटेड लेटेस्ट न्यूज़ और अपडेट्स मिलते रहती है। तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो चलिए इस वीडियो में हम लोग काफ़ी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करेंगे कि एक दिन पहले ही हम कैसे प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि SHARE PRICE ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। तो ये जो मेथड है ये एक फुल प्रूफ मेथड नहीं है और ये हम दूसरे बाज़ार को देख के इसमें हम अनुमान लगाएँगे। तो इस वीडियो को आप देखिए, अगर आपको ये पसंद आता है तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और अपने stock market स्ट्रेटजी में इम्प्लीमेंट कीजिए। और अगर आपको पसंद नहीं आता है तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो आपको जैसा कि पता ही है कि सेंसेक्स और निफ्टी इंडियन बाज़ार का एक ओवरऑल पिक्चर दिखाता है, उसी तरह से Dow Jones industrial average USA के बाज़ार का एक पिक्चर दिखाता है। तो आप देख सकते हैं जैसे डो जोन्स आज ऊपर गया है तो उसी तरह से आज के दिन सेंसेक्स भी करीब 1.6% ऊपर चढ़ा है। उसी तरह से अगर आप नैस्डैक की बात करेंगे तो नैस्डैक एक टेक्नोलॉजी रिलेटेड स्टॉक है यूएसए में, जो कि आज के दिन वो नीचे गिरा है। उसी तरह से आज आप देख सकते हैं कि इंडिया के जितने भी टेक्नोलॉजी रिलेटेड स्टॉक, स्टॉक है वो ऑलमोस्ट सभी स्टॉक नीचे गिरे हैं। उदाहरण के तौर पे आप एप्पल का स्टॉक देख सकते हैं, ये ऊपर चढ़ा है, लेकिन माइक्रोसॉफ्ट का स्टॉक करीब 3% नीचे गिरा है। उसी तरह से फेसबुक का स्टॉक भी आप देख सकते हैं करीब 3% नीचे गिरा है। तो ओवरऑल हम कह सकते हैं कि ये करीब अगर आप 10 बार अगर इसको लगाते हैं इस मेथड को तो आपका 8 बार ज़रूर ये मेथड करेक्ट होने के चांसेस है। जैसा कि आपने देखा कि माइक्रोसॉफ्ट का ऊपर गया लेकिन दो स्टॉक नीचे भी गए हैं। तो overall majority of the time ये मेथड आपको यूज़फुल रहेगा। तो चलिए इसको डिटेल में एक बार देख लेते हैं ये कैसे वर्क करता है। हम लोग एक एक करके इंडियन मार्केट में जो लिस्टेड कंपनी है उसका हम लोग स्टॉक PRICE देखेंगे और जो यूएसए का एक दिन पहले का जो स्टॉक PRICE रहता है उसका देखेंगे डो जोन्स का। तो आप देख सकते हैं इन्फोसिस का डो जोन्स पे, माफ़ कीजिएगा ये इंडियन PRICE है, ये आज करीब 3.75% नीचे गिरा है। अगर हम इसका डो जोन्स का PRICE देखेंगे वो भी 1.85 परसेंट नीचे गिरा है। तो आप एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि डो जोन्स का एक दिन पहले नीचे गिरा था तो नेक्स्ट डे इन्फोसिस का भी नीचे गिरा है। ये हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, ऐसा हमने पहले ही आपको बता दिया वीडियो में। ये एक तरह से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि नेक्स्ट डे किस तरह से SHARE PRICE मूवमेंट कर सकता है। ये मोस्टली उन लोगों के लिए यूज़फुल होगा जो ट्रेडिंग या इंटरडे ट्रेड्स करते हैं। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट एग्जांपल। नेक्स्ट आप विप्रो का देख सकते हैं, टेंथ नवंबर का जो SHARE PRICE था वो 2.66 परसेंट नैस्डैक के मार्केट में नीचे गया था, यानी कि यूएसए के मार्केट में। वही अगर आप इंडियन मार्केट का विप्रो का PRICE देखेंगे तो जस्ट एक दिन बाद ये 2.51 परसेंट नीचे गया है। तो एग्जाम एग्जैक्ट इसने सेम ट्रेंड दिखाया जो यूएसए के बाज़ार में दिखा था। उसी तरह से एचडीएफसी लिमिटेड का आप यूएसए के मार्केट में आप PRICE देख सकते हैं sixty seven point four eight rupees USD है, वही one point zero seven percent increase हुआ था। उसी तरह से इंडियन मार्केट का PRICE आप देख तो ये नेक्स्ट डे जब इंडिया का टेंथ नवंबर हुआ तो उसमें three point nine three percent increase हुआ, तो जस्ट सेम ट्रेंड इसमें भी देखा गया। उसी तरह से आप पी फाइज़र का भी देख सकते हैं, टेंथ नवंबर को पी फाइज़र का जो SHARE PRICE था वो यूएस के मार्केट में पॉइंट एट सेवन परसेंट नीचे गया था। और इसका जो ट्रेंड था वो स्टार्टिंग में काफ़ी हाई था इसका SHARE PRICE, और धीरे-धीरे जो इसका ट्रेंड था वो डाउन डाउन हो गया था। उसी तरह से अब आज का पी फाइज़र का इंडियन मार्केट में अगर SHARE PRICE देखेंगे तो आपको सेम ट्रेंड देखने को मिलेगा। इसका जो SHARE PRICE है वो स्टार्टिंग में काफ़ी हाई में खुला था, स्टार्टिंग में ओपन हुआ था इसका PRICE, और धीरे-धीरे ये नीचे की ओर काफ़ी गिरा और लास्ट में कम अंतर पे बंद हुआ था। तो इस तरह से हम इसका ट्रेंड भी अनुमान लगा सकते हैं। और ये स्ट्रेटजी मोस्टली इंट्राडे ट्रेडर्स और जो ट्रेडिंग करते हैं उनके लिए काफ़ी यूज़फुल रहता है। तो आप इस मेथड को आप अपना सकते हैं अपने ट्रेड्स में और एक दिन पहले ही SHARE PRICE का ट्रेंड आप जान सकते हैं। तो ये मोस्टली आप उन सारे स्टॉक्स पे कर सकते हैं जो यूएस के मार्केट में लिस्टेड हैं एडीआर्स के रूप में, यानी कि अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट। अगर आपको एडीआर पे भी वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके बोल सकते हैं, हम लोग उस पर भी एक वीडियो बना देंगे। तो आप यस कमेंट कर दीजिए, जितना ज़्यादा यस आएगा हम एडीआर्स पे एक वीडियो बना देंगे। अगर आपको एक और मेथड देखना है कि स्टॉक PRICE अप होगा या डाउन होगा, तो चलिए एक और मेथड हम आपको बताते हैं।
एक और मेथड ये है कि आप एनएससी के साइट पे चले जाइए और किसी भी SHARE का आप उसमें खोल सकते हैं। तो आपको बस टाइप करना है जो भी SHARE का आपको सर्च करना है। जैसे मैंने सर्च किया है वेदांता का, तो वेदांता एनएससी सर्च किया और डायरेक्टली जो लिंक आया उसको मैंने खोला है। इसमें आप सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशन जाके देख सकते हैं। अगर डिलीवरी में आपको जो परसेंटेज है वो ज़्यादा दिख रहा है, percentage of delivery to traded quantity, मान लीजिए सिक्सटी परसेंट सेवेंटी परसेंट दिख रहा है, मतलब लोग इसको डिलीवरी में ज़्यादा रख रहे हैं और नेक्स्ट डे आने वाले चांसेस में, आने वाले दिन में इसके चांसेस ज़्यादा हैं कि ये ग्रीन में जाए यानी अप हो। तो इस तरह से आप इसका प्राइस नेक्स्ट डे के लिए प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि ये अप जाएगा या डाउन जाएगा। लेकिन ये सारे स्ट्रैटेजी फुल प्रूफ नहीं है और इससे सिर्फ एक आप अंदाज़ा ही लगा सकते हैं। तो वी होप ये वीडियो आपके लिए पसंद आया होगा और आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आपको कोई डाउट है तो ज़रूर कमेंट कीजिए। और फ्रेंड्स, अगर आपने इंडिया के लार्जेस्ट ब्रोकरेज फर्म Zerodha में अभी तक डीमैट अकाउंट नहीं खोला है तो आप जल्दी से वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप विद इन मिनट्स अकाउंट खोल के आप ट्रेडिंग या इन्वेस्टिंग करना चालू कर सकते हैं। तो hurry up and we hope ये वीडियो आपको पसंद आया हो। तो इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। So thank you for watching.